नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में बिहार पुलिस फायरमैन के लिए बिहार स्टैटिक जीके क्वेश्चंस लेकर आया हूं। आपको बता दें कि बिहार पुलिस फायरमैन में बिहार का स्टैटिक जीके काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पूछा जाता है और इस वीडियो में हम बिहार का स्पेशल मौर्य साम्राज्य से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं उनको कवर करेंगे। कुल मिलाकर लगभग 50 प्लस क्वेश्चंस होगा। इस वीडियो में हम लोग 25 क्वेश्चंस करेंगे और बाकी के क्वेश्चंस इसके बाद वाले वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का संस्थापक कौन था? मौर्य साम्राज्य का संस्थापक था Chandragupta Maurya. Option number D इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी पाटलिपुत्र, जो कि पटना के नज़दीक है। अगला है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध की सत्ता किसकी सहायता से प्राप्त की? यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है मगध की सत्ता किसकी मदद से जीत हासिल की थी? तो ये होगा आपका चाणक्य। चाणक्य यही है चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री और चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त है और चाणक्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखे हैं। अगला प्रश्न है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना कब हुई? मौर्य साम्राज्य की स्थापना 320 ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक ना। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए, यूनानी दूत मेगास्थनीज किसके दरबार में पाटलिपुत्र आया था? इस प्रश्न का सही जवाब होगा Chandragupta Maurya, option number D. अगला क्वेश्चन देखिए, मेगास्थनीज का पाटलिपुत्र आगमन कब हुआ? यानी कि मेगास्थनीज जो है बिहार में पाटलिपुत्र कब आया? यह होगा आपका 315 ईसा पूर्व में, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगास्थनीज को भेजने वाला शासक कौन था? तो यह था आपका सेल्यूकस। ध्यान रहे कि सेल्यूकस जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगास्थनीज को भेजा था और मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की है। अगला है, किस शासक के शासनकाल के समय मगध पर 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा था? तो ये था आपका चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन डी। अगला देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री कौन था? ये मैंने आपको तुरंत अभी बताया है, कौन था? चाणक्य, जिसे विष्णुगुप्त और कौटिल्य कहा जाता है। यानी कि इन चाणक्य का तीन नाम है, एक तो हुआ चाणक्य, दूसरा हुआ विष्णुगुप्त और तीसरा कौटिल्य। अगला क्वेश्चन देखिए, किससे मुक्ति दिलाने के कारण चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का मुक्तिदाता कहा जाता है? इस प्रश्न का सही जवाब किसको आ, क्या होगा? यूनानियों से, ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्वेश्चन यहाँ पे घुमा के पूछेगा, डायरेक्ट पूछेगा कि भारत का मुक्तिदाता किसे कहा जाता है, तब होगा आपका चंद्रगुप्त मौर्य। किससे मुक्ति दिलाने के कारण चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का मुक्तिदाता कहा जाता है? यूनानियों से।
वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है उस आ, उसका क्या नाम है? यानी कि जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन की व्याख्या की गई है उसका क्या नाम है? इंडिका, ऑप्शन नंबर सी। और इंडिका के लेखक कौन है? अभी मैंने बताया मेगास्थनीज। अगला क्वेश्चन देखिए, नंदवंश के पश्चात मतलब नंदवंश के बाद मगध पर किस राजवंश ने शासक किया? यह होगा आपका मौर्य, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही जवाब होगा। अगला देखिए, मेगास्थनीज का पुस्तक का नाम क्या है? ये मैंने अभी अभी आपको बताया है, इसका क्या नाम है? इंडिका, जिसमें कि पाटलिपुत्र की व्याख्या की गई है। और अर्थशास्त्र के लेखक है चाणक्य। अगला देखिए, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपको ऑप्शन में चाणक्य का नाम ही नहीं दिया गया है। क्वेश्चन इसी तरह से घुमा के पूछा जाता है बिहार पुलिस फायरमैन में। अर्थशास्त्र के लेखक वैसे है चाणक्य, लेकिन चाणक्य का और दूसरा नाम क्या है? कौटिल्य है और विष्णुगुप्त। इन तीन में से ऑप्शन में देखिए एक कौन है, यहाँ पे कौटिल्य दिया है, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब। पाटलिपुत्र की शासन व्यवस्था का विस्तृत वर्णन किस विदेशी यात्रा के वृत्तांत में मिलता है? यह होगा आपका मेगास्थनीज, ठीक ना, ऑप्शन नंबर सी। देखिए क्वेश्चन सिर्फ घुमा देता है। मेगास्थनीज का पुस्तक का क्या नाम है? इंडिका, और इसी में पाटलिपुत्र के शासन कहे या, या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव, जो भी कहिए, इंग्लिश में एडमिनिस्ट्रेटिव कहा जाता है शासन व्यवस्था को। तो ये आपका कहाँ पे है इसका व्याख्या? मेगास्थनीज के इंडिका में। अगला देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के उपरांत मौर्य साम्राज्य का शासक कौन बना? यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद जो है मौर्य साम्राज्य का शासक कौन बना? यह होगा आपका बिंदुसार, ऑप्शन नंबर डी। किस मौर्य शासक के दरबार में आजीवक भविष्यवक्ता पिंगल वत्स रहता था? यह रहता था बिंदुसार के समय में। और पिंगल वत्स ने अशोक के बारे में भविष्यवाणी की थी। क्या भविष्यवाणी की थी? वह महान राजा बनेगा। कौन बनेगा? अशोक बनेगा, ठीक ना, और बना भी था। अशोक द्वारा अपने पड़ोसियों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों का उल्लेख कहाँ मिलता है? यह आपका कहाँ मिलता है? शिलालेख तेरह में, ऑप्शन सी। अगला देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? यह हुआ था अशोक के समय में, ठीक ना। और अगला है इसी से संबंधित, तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी आपका मोगलीपुत्र तिस्स, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? ये भी पूछा जाता है। ये हुआ था पाटलिपुत्र, जिसका की व्याख्या मेगास्थनीज के इंडिका में की गई है। अगला देखिए, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कब हुआ था? ये हुआ था आपका दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन देखिए, किस मौर्य शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी? यह होगा आपका अशोक, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखिए 24 नंबर, किस युद्ध में हुए भारी तबाही तथा जान माल की हानि को देखकर अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ और उसने युद्ध नीति त्याग कर धर्म नीति की घोषणा की थी? यानी कि किस युद्ध के बाद जो है अशोक ने खून खराबा से अलग होकर के एक अच्छा इंसान बनने का प्रयास किया? तो ये होगा आपका कलिंग का युद्ध, ऑप्शन नंबर ए। ध्यान रहे कि अशोक कलिंग के युद्ध के बाद युद्ध कभी लड़ा ही नहीं, मतलब वो जो है खून खराबा नहीं करना चाहा उसके बाद, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब। अगला देखिए, अशोक का धम्म कौन सा संहिता था? यह था आपका नैतिक आचार संहिता, ऑप्शन नंबर ए सही जवाब। इसी के साथ 25 क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है और एक प्रश्न शायद आपके लिए है यहाँ पे, बिहार का शोक, यहाँ पे गलती हो गया है टाइप करने में, ठीक ना। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? Which river is called the mourning of Bihar? इस प्रश्न का सही जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। और आपको बता दें कि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ध्यान रहे कि यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को क्लिक करके रखना है ताकि नए अपडेट का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अच्छी नहीं लगी हो तो डिसलाइक कर देना। डिसलाइक करने के बाद ज़रूर बताना कि वीडियो आपको क्यों अच्छी नहीं लगी, आप क्या इंप्रूवमेंट चाहते हो वीडियो में, ये सब आप बता सकते हो। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।